Hello Guys, Welcome to your Youtube Channel Crypto World मैंने नहीं नहीं वीडियो में आज की वीडियो में बात करने वाले हैं ZK-Sync के बारे में और ZK-Sync का आज मैं complete guide देने वाला हूँ कि आप कैसे completely ZK-Sync era और ZK-Sync light पे कैसे active रह सकते हैं और इनके आने वाले airdrop के लिए कैसे eligible हो सकते हैं ZK-Sync तो मैंने आपको काफी भी time पहले बताया था लेकिन आज की वीडियो में आपको मैं detail guide देने वाला हूँ कि पूरा यहां पे ZK-Sync era और ZK-Sync light दोने पे हम कैसे active रह सकते हैं और कौन-कौन सी transaction और कौन-कौन सी जगह हमने यहां पे activity करेंगे ताके हम इनके airdrop के लिए eligible हो सकते हैं आज की वीडियो फुल गाइड होने वाला है एक ही साथ तो इसको बिल्कुल भी miss मत कीजिएगा अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले हम बात करें तो इसकी funding के बारे में प्रोजेक्ट चल रहा है हमाला Z casing क्योंकि Z casing की technology मुझे खुद भी काफी अच्छी लगी क्योंकि यह काफी अच्छा प्रोजेक्ट है और यहां पर काफी इसका scope है सो बात करते हैं इसकी launching की तो यहां पर हम expect कर रहे हैं यह 2024 के starting में यह launch हो सकता है क्योंकि टीम ने आलरेडी कहा है कि हम इस पर अच्छे से काम करेंगे इसको high technology और जैसे high use होगा उसी के बाद हम token के बारे में सोचेंगे तो funding जैसे आपने देख ली और यहां पर funding काफी बड़े बड़े नाम है जैसे होगी venture हो गया पर इसके बाद यहां पर हम बात करें तो रीप्यो वेंचर उसके बाद यहां पर bybit उसके बाद काफी बड़े बड़े यहां पर नाम है जैसे ethereum foundation तो यहां पर funding की तो बात ही न करेंगे क्योंकि इतना बड़ा project हो आप सब को पता है कि काफी यहां पर बड़ी airdrop के लिए eligible हो सकते हैं अब यहां पर बात करेंगे हम यहां पर दो चीज़ें यहां पर करेंगे सबसे पहले यहां पर जड़के सिंग लाइट और जड़के सिंग कह रहा हम दोनु का इस्तिमाल करने वाले क्योंकि इससे यह रहेगा जैसे आपको बता आर्भी ट्रम का airdrop हुआ था तो आर्भी दो टाइप का था एक नवा था और एक मेंनेट तो जिनन ने दोनु किया था उनको जायदा token मिले और जिनन सिर्फ एक यूज किया था उनको कम मिले सो यहां पर मैंने आपको fully गाइड करने वालों तो सबसे हम यहां पर क्या करेंगे फिर्स लिंक कर लेंगे पहले हम कवर क करेंगे जटके सिंख light को और यहां पर हमने चार टीन से चार टास्क करने जो आप यहां पर इसे चार डालर की फीस में कर पाएंगे ZK सिंख Arab में आपको तकरिबन $5-10 लग जाएंगे चैनल वहां की बीच डालर तक आपका लग सकता है आप यहां पर जैसे हम फर्स्ट यहां पर जटके सिंग लाइट परफॉर्म करेंगे तो उसके लिए हमने सबसे पहले क्या करेंगे लिंक कॉपी कर लेंगे हमारा मैटमास का अल्रेडी सेट अप है जिसमें 170 डॉलर के एथिरियम पड़ें क्यों इसको यहां पर जैसे ओपन हो जाता उसके निए अपनर मैटमास किसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं तो मैंने हां पर आपन जो मैं फॉलट में फंट राखें उसका सथ यहां पर कनेक्ट ने के बाद यहां पर क्या करना है यहां पर आप देख सकते हो आपके सामने आ चुका है कि यहां पर आपको deposit करने होंगे हैं तो हमारा यहां पर आप देख सकते कर देना है फीस अल्मोस्ट आपकी 3 डॉलर यहां पर लग रही है क्योंकि ब्रिज की ही सबसे ज्यादा फीस होती है सो यहां पर 3 डॉलर फीस लग रही है उसके बाद हम यहां पर टॉप कर देंगे तकरीबन यहां पर 5 बिनट के अंदर के लिए जो एक फर्रॉब हो चुकी है और यहां पर मेरे जो फंड है यहां पर जैट डाइट पर एड हो चुके है यहां पर मैं swap का link open कर लूँगा जिसका नाम है zigzag exchange तो यहां पर मैं simply एक new tab open करके इसका link को open कर लूँगा यहां पर देख सकते हैं जैसे हम zigzag exchange के page पर आ जाते हैं आपके सामने यहां पर दो option आ जाते हैं trade on zk sink और यहां पर trade on arbitrum तो आपने zk sink light जो इस पर trade लिखा इस पर आ जाना है उसके बाद आपने क्या करना है यहां पर top से अपना wallet connect कर लेना है जैसा आप देख सकते हैं हमारा जो wallet है connect हो चुक है zk sink light और चाहे हमारे यहां पर metamask में अभी भी जो wallet है तकरिबन ethereum शो कर रहा है लेकिन हमारा यहां पर जो आप balance देख सकते हो तकरिबन 0.3 जो हमने add किया था वही शो कर रहा है तो अब हमने यहां क्या करना है एक transaction perform कर नहीं है तो मैं यहां पर transaction perform कर लेता हूँ ethereum यहां पर आप देख सकते हो buy और sell का आता है तो मेरे पास already है तो मैं यहां पर क्या करूंगा यहां पर sell कर दूंगा तो तकरिबन यहां पर 10 या 15 डॉलर तक का यहां पर sell कर देता हूं market order लगाना है तो यहां पर fees जो रहेगी ह यहां पर आप देख सकते हो मेरा जो यहां पर order लग चुक है अब simply यहां पर committing आ रहे है तो यहां पर मेरा first order यहां पर complete हो चुक है अब यहां पर क्या करूंगा जो मैंने यहां पर sell किया तकरिवन वही यहां पर buy कर लूँगा ऐसे ही आप अपने ZK Sync पर light पर transactions perform कर सकते हो आपके पस एक दो डी एप्स और हैं लेकिन यहां पर यही है जिग्जाग एक्सचेंज जिससे आप transaction को यहां पर perform कर सकते हो तो यहां पर देख सकते हो मैंने यहां पर तक्रिबन दो transaction perform कर दी और यहाँ पर मेरी कोई भी फीस नहीं लगी है और एक डॉलर फीस लगी थी जो यहाँ पर मेरा अकाउंट एक्टिवेट करने की लगी थी सो सिंप्ली आप क्या करेंगे हम दुबारा से अपने टेलिग्राम पर आ जाएंगे अब हमने यहाँ पर स्वैप वाला काम यहां पर कर चुके हैं अब हम फॉर्स्ट अपना एनेफटी मिंट लिंक प्रफॉर्म करेंगे इसके लिए हमने फॉर्स लिंक को आपी कर लिया और पर उपन कर लेंगे जैसा आप देख सकते हो हमने फिर्स लिंक अफ्ती का उपन किया था इसका नहीं है पिनाटा कॉलॉड पर हमने क्या करना है यहाँ पर हमने पहले एक send confirmation code पे tap कर देना है जैसे send confirmation code कर देंगे उसके बाद आपके email पे code जाएगा जो आपने enter करके verify पे tap कर लेना है आप यहाँ पे आप देख सकते हैं हम pinata.cloud में आ चुके simply आपने add file पे आ जाना है उसके बाद यहाँ पे एक file पे tap कर देना है यहाँ पे आपको बोलेगा drag and drop your file तो simply यहाँ पे select file करूँगा उसके बाद यहाँ पे एक photo चूज कर लूँगा फोटो चूज करने के बाद simply आपने upload कर देना है उसके बाद यहाँ पे बोलेगा generating CID and pinning your file तो simply आपने क्या करना है जैसे हम second link open कर लेंगे आपके सामने यहाँ पे wallet आजाएगा तो आपने simply ethereum चूज कर लेना है metamask चूज कर लेना है और उसके बाद आपके यहाँ पे wallet connect हो जाएगा अब यहाँ पे आपने क्या करना है यहाँ पे आप देख सकते हो कापी करने के बाद यहाँ पे content address पूछा गया है यहाँ पे paste कर देना है उसके बाद authorized to mint NFT पे press कर देंगे आपकी यहाँ पे fees almost यहाँ पे 0.17 डॉलर लगेगी तो आपने इसको यहाँ पे approve कर देना है यहाँ पे आपका काम almost $5 के अंदर यहाँ पे complete हो जाता है according सारी fees और दो transactions करके तो आप उसी के according यहाँ पे deposit कर सकते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो NFT प्रोसेसिंग में है तो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जो NFT थी यहाँ पे mint हो जुकी है और यहाँ पे मेरा जो first task था complete हो जुका है जैड के सिंग लाइट पे तो आप यहाँ पे आ सकते हैं और यहाँ पे आपने जो Ethereum deposit किये थे इन Ethereum को आप withdraw भी कर सकते हैं इथेरियम पे तो उसके लिए आपने क्या करना है तो आपने simply transfer पे प्रेस कर देना और यहाँ पे आप देख सकते हो transfer to Ethereum पे tap कर देंगे उसके बात यहाँ पे कितना है तो आप max प्रेस कर देंगे और send to Ethereum पे प्रेस करेंगे और यहां पर आप देख सकते हो कि जो transaction है तकरेबन यह आपकी 7 गिंटे बता रहा है कि 7 गिंटे तो आप 24 गिंटे मान सकते हो Ethereum पर जाने के लिए उसके बाद यहां पर आपकी एक transaction आए जाएगी जिस transaction की fees आपको almost यहां पर 1 से 3 डॉलर तक लगेगी तो आप वहां पर transaction का अप्रूब कर देंगे और उसके बाद आपका यहां पर जो balance है आपके Ethereum चेन पर चला जाएगा अब बढ़ते हैं आपने next procedure की तरफ जहां पर हम z casing era पर task perform करेंगे तो जब हम वापिस आ चुके हैं और यहां पर आप देख सकते हो हमारा जो z casing light के जो भी टास्क यहां पर complete हो चुके है अब हमारा next task रहने वाला है z casing bridge का तो simply हम first link को copy कर लेंगे और यहां पर इसको open कर लेंगे तो जैसा आप देख सकते हैं हमारा यहां पर link open हो चुका है उसके बाद यहां पर connect to metamask बोल रहा है तो यह era है यहां पर simply हम इसको connect कर देंगे connect करने के बाद आप देख सकते हैं यहां पर हमारा जो bridge है यहां पर show हो रहा है जहां पर हम क्या कर सकते हैं अपने bridge से यहां पर z casing main net में balance transfer कर सकते हैं तो यहां पर हमने क्या करना है simply यहां पर हम transfer करेंगे 0.003 तो मैं तकरिवन 50$ कर रहा हूं तो आप चाहें तो आप अपने according कर सकते हैं 5-10$ minimum यहां पर जैसे मैंने आपको already recommend किया था किया था कि यहां पर आप क्या कीजिए minimum 10$ deposit कर लीजेगा तो simply यहां पर जैसे हम transaction डाल देंगे उसके बाद यहां पर deposit पर टैब कर देंगे तो आपके सामने यहां पर आ चुका है fees almost यहां पर 5$ लग रही है जड़के सिंग light से यहां पर आपकी ज्यादा fees यहां पर लगने वाली है तो simply यहां पर हम confirm पर टैब कर देंगे उसके बाद यहां पर हमारा जो ब्रीज का टास्क है complete हो जाएगा तकरिबर इसमें 5 minute लग सकते है maximum तो हम यहां पर वेट कर लेंगे तो यहां पर इस city economics हम यहां पर फंट कर लेंगे तो हम इसको यहां पर उपन कर लेंगे को के मायद यहां पर हमने यहां पर ऑपन करनेक्त वालेज़की अपर इसके बाद आपको कहलान पर एड़ होंने का इंड कर जाएग अ जो स्वाटकरियोक सिंग मारत में करते रहे connect हो जाएगा अब यहां पर आप हमारा balance देख सकते हो तो हमारा जो first task यही रहने वाला है कि हम यहां पर first task में यहां पर कुछ transactions करेंगे जैसे मैं यहां पर अपना Eats to USDC कर रहा हूँ simply यहां पर मैं अप्रूव कर दूँगा तो जैसे आपने देख सकते हैं हमारी जो first यहां पर fees लगी थी तकरीबन यहां पर लगी थी पांच डॉलर तो next यहां पर fees लग रही है यहां पर एक डॉलर लग रही है जिससे हमें यहां पर complete हो चुकिया है और यहां पर मेरे को 70% gas का refund आ चुका है यहां पर मेरी almost fees लगी है 0.3 डॉलर अब मैं क्या करूँगा वापिस से यहां पर अपने जो USDC हैं उनको ETH में transfer कर लूँगा ताके यहां पर मेरे transaction भी जैदा हो जाए और मेरे जो USDC है ETH में convert भी हो जाए जैसा आप देख सकते हो मेरे यहां पर USDC भी यहां पर वापिस हो चुके हैं और मेरी यहां पर fees भी almost $1 लगी है दोनुं transaction करने को अब हमारा next जो D-App है वो है Mute Swap तो देखिए Mute Swap भी एक swapping platform है हमारे Z-Casing Aira पर तो इसको भी हमने simply जैसे first किया था है वैसे ही यहां पर open क इसके साथ wallet connect करके swap perform कर लेना है उपर कर लें तो ताकि हम यहां पर जैदा eligible होने के chances जो भी determined conditions है उनसे जैदा उपर हो जाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं मैंने convert कर लिया और यहां पर मेरी 100% gas fees refund हो चुकिया 1.17 डॉलर तो मैं यहां ही तक्रीबर एक से 2 या 2-4 transaction कर लूँगा simply swap और वापिस यहा यहां पर पूल अगर करना चाहें तो यहां पर आप कुछ supply भी कर सकते हैं जैसे Mute, WODC, USDC, WETH यहां पर आप ऐसे कोई भी पूलिंग अगर करना चाहें तो आप यहां पर liquidity भी add कर सकते हैं तो यहां पर हमारा जो third task यह भी यहां पर complete हो चुके है अब यहां पर हमने जो हम P는 platform है जो의 ZK Singけअरा पर है तो यहां पर आप क्या कर सकते हैं यहां पर ETH को यहां पर supply कर सकते है having offered को एक चीज़ आपको supply करनी होती है और एक चीज़ बॉरो करनी होती है तो हम यहाँ पर supply पर आएंगे क्योंकि हमारे पास यहाँ पर ETH पड़े हुए तो हम simply यहाँ पर 25% कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर एक option दिखेगा US as a collateral तो simply आपने इसको open कर लेना है क्योंकि इसके बिना आप यहाँ पर USDC को borrow नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर मैं इस option को open कर लूँगा जिसके लिए यहाँ पर मुझे यहाँ पर fees लगेगे simply मैं इसको confirm कर दूँगा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा option यहाँ पर enable हो चुका है उसके बाद यहाँ पर मैंने supply पर टैप कर लेना है जैसी टैप कर लूँगा उसके बाद यहाँ पर दुबारा से transaction आएगी जिसकी fees आल्मोस्ट मुझे यहाँ पर refund हो जाएगी तो simply मैं यहाँ पर confirm पर टैप कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो almost 66% मेरी fees भी वापिस आ चुकी है और यहाँ पर मैंने ETH को यहाँ पर supply भी कर लिया है यहाँ पर आप देख सकते हो borrowing भी यहाँ पर हो चुकी है अब दुबारा से supply पर जाओंगा और supply पर जाने के बाद यहाँ पर मैं रीपे पर जाओंगा और इसके बाद यहाँ पर max करके मैं अप्रूव करके इसको रीपे कर दूंगा देखिए जो यह lending platform है इसको मैं और आपको दिखा रहा हूँ तांके आपकी यहाँ पर जयादा platform पर activity हो अगर आप देखिए यह इस पर सबसे जयादा फीस लगने वाली है तो अगर आप चाहें तो आप इसको skip भी कर सकते हैं आपने risk पर क्यूंकि मैं तो नहीं बोलूँगा skip करने के लिए लेकिन अगर आपके पास fund की shortage हो तो आप इसको skip कर सकते हैं और यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं आपने जैसे swapping platform है उनका इस्तिमाल कर सकते हैं आपनी transaction को increase करने के लिए तो simply यहां पर मेरा यह काम था यहां पर repay करने का तो मैंने यहां पर repay भी कर जुगा अब मैं क्या तो में यहां पर ihan peth supply किये थे इसको मैं यहां पर withdraw option पर जाऊंगा और यहां पर max करने के बाद आपने जो मैंने supply किये थे इनको यहां पर withdraw भी कर लूँगा ताकि यह platform पर मेरा यहां पर सब कुछ clear हो जाए यहां पर आप देख सकते हो इस platform पर मैंने सारी transaction अप्रूब कर दी सबसे पहले मैंने यहां पर supply किये उसके बाद यहां पर मैंने usdc borrow किये फिर जो borrow किये थे इनको repay किया और उसके बाद आपने जो supply किये थे इनको withdraw कर चुका हूं मैं जब पता यह task थोड़ा सा difficult है वीडियो को स्लोली करके यह part अच्छे देखिए इसको complete कीजेगा अब यहां पर हम टेलिग्राम पर चलेंगे और हमारा जो last यहां पर टास्क है nft mint का तो आपने इसको यहां पर open कर लेना है open करने के बाद इस link को यहां पर अपन कर लेंगे simply जैसे यहां पर इस link को open कर लेंगे तो आपको यहां पर एक mint का option दीखेगा simply यहां मिन्ट पर आ जाना है आपने यहां पर एक drop nft आएगा तो यहां पर आपने photo ऑपन कर उसके बाद यहां पर आपने NFT का नाम दे देना, यहां पर मैं कोई भी नाम दे देता हूं, उसके बाद यहां पर description value वेगरा आप चाहें तो इसको skip कर सकते हैं, उसके बाद आपने NFT को simply यहां पर transaction approve करके ने के बाद यहां पर इसको mint कर लेना है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, मेरी $1 फीस लग किया है, जो NFT थी यहां पर mint हो चुकिया है, आप चाहें मैं इसको cross करके यहां पर अपनी profile पर जाके मैं अपनी NFT को देख सकता हूं, जो मैंने यहां पर अभी mint की, तो अगर चाहें तो आप यहां पर NFT square पर जाके यहां पर explore करके कुछ अगर NFTs buy करना चाहते हैं, जैसे कि कोई सस्ती NFT जैसे baby apps या कुछ भी ऐसी मलब जो NFT सस्ती हो, वो आप चाहें तो वो आप buy कर सकते हैं, जिसका floor कम हो, और extra precautions के लिए, आज का काम इतना ही था, हमने यहां पर क्या किया, हमने यहां पर ZK Sink light को भी use कर लिया, ZK Sink यहां पर कितना काम किया, उसके लिए last पर मैंने आपको check activity एक link दिया, simply आपने यहां पर इसको open कर लेना है, उसके बाद आपने मेड़मस्क से जो, जिस wallet से आपने transactions की थी, उस wallet address को यहां पर paste कर देंगे, देखिए यह ZK Sink era की transaction बता रहा है, light की नहीं बताएगा, तो यह यहां पर आप देख सकते हो, मेरी आज की बता रहा है, तो मेरी यहां पर 19 interaction हो चुकी है, volume मेरी रहने वाली है, $2.37, fee spend मैंने जो की है, पूरी total यहां पर $5 spent की है, मेरी last activity one day पहली थी, और यहां पर active month one week one, so यहां पर मैंने किस किस platform पर काम किया, ZK Sink era portal, mute, sync swap, तो आप च काम कर सकते हो, so guys, आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीज़ेगा, प्यारा सा कमेंट कीज़ेगा, thanks for watching our video, thank you guys.